Hello friends, most welcome to my YouTube channel. मैं हूं नीना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज आप मेरे साथ अस्तर ब्लाउज़ और डिज़ाइनर ब्लाउज़ की स्टिचिंग देखने वाले हैं, जिसकी कटिंग हमने अपने पिछले वीडियो में की थी, वो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से देख सकते हैं। तो ये हमारा पिछला हिस्सा है। तो सबसे पहले हम इसे अस्तर के साथ में अटैच करेंगे। आधा इंच की सिलाई लगानी है। आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो ये आधा इंच की सिलाई लगाने के बाद एक सिलाई आपको अस्तर पर लगानी है। और उसको फोल्ड कर देना है। आप चाहें तो यहाँ पर पट्टी भी लगा सकते हैं, तो आपकी इच्छा हो वैसा आप कर सकते हैं यहाँ पर। अब ड्रॉप शेप कटिंग किया है हमने। तो सबसे पहले इस ड्रॉप शेप को आपको अटैच करना है। और इसी तरह हमें दोनों तरफ से भी इसको अस्तर के साथ में जोड़ लेना है। आप हल्के हाथों से जोड़ेंगे तो कोई सलवट नहीं आएगी, और आए तो इस तरह से आप एक्स्ट्रा कपड़ा निकालते रहें। तो ये हमारा चारों तरफ से जुड़ जाएगा। बीच से हमने इसको कट कर लिया है। अब ड्रॉप शेप जब हमने कटिंग किया था तो हमने ये बीच वाला हिस्सा जो हमारा निकला है उसे रख लिया है। तो उससे हमें कटिंग करनी है बुकरम। बहुत ही सिंपल और सुंदर डिज़ाइन है ये, आप आसानी के साथ में बना सकते हैं इसको। तो ये हमने कर लिया इसको ड्रॉ। अब ये देखिए लगभग दो तीन इंच नीचे यहाँ पर हमें बनाना है एक गोला, और साथ में उसके जस्ट नीचे सवा सवा इंच का मैं निशान लगा रही हूँ। तो ये निशान हो गया है सवा इंच का, और यहाँ ऊपर के साइड में एक राउंड शेप। तो ये देखिए इस तरह से कटिंग हो जाएगा। अब मेरे पास पेपर बुकरम है, अंदर वाली कटिंग हम बाद में करेंगे। उससे जिस कपड़े पर बनाना है उस पर मैंने इसको चिपका लिया है।
तो ये चारों तरफ से मैंने कटिंग कर दिया है। अब देखिए हमने निशान लगाया जो था उसको हम अब कटिंग करेंगे। इस तरह से पहले पूरा चिपकाने से क्या होता है, सलवट नहीं आती किसी भी तरह की। और अगर हम पहले कटिंग करते हैं तो बुकरम को बिठाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, वो कम ज़्यादा भी हो सकता है। तो ये इसके बाद हमने इसको कटिंग कर लिया है। अब ये है हमारा नेक। तो इस नेक पर आपको सेंटर का निशान लगा लेना है और सेंटर पर रखकर एक बार इसको अटैच कर दें ताकि बीचों बीच रहे ये डिज़ाइन। बिगनर जो है वो काफ़ी अच्छे से ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो ये हमने सिलाई के साथ में इसको चिपका लिया है। अभी देखिए इसकी चोंच के लिए मैंने एक कंगूरा बनाया है, तिकोना, दोनों ही साइड में इसे लगा लेना है और उसके बाद एक लेस से हमें इसको अटैच कर लेना है, दबा लेना है। अब पाइपिंग के लिए एक इंच की ओरेब ली है मैंने और इस ओरेब को आपको खींचते हुए लगाना है क्योंकि राउंड शेप है। और यहाँ पर पाइपिंग लगाएं तो नीचे क्योंकि बुकरम लगाई हुई है हमारे, तो बहुत ज़्यादा इसको दबाव में नहीं लें, वरना पाइपिंग जो है वो थोड़ी मोटी बनेगी। अब उसके बाद में अगर आपको परेशानी आ रही है तो आप इस तरह से इस पाइपिंग को आधा इंच पहले अंदर के साइड में फोल्ड कर लें।
ये हमने पहले से फोल्ड कर दिया है सोरे पट्टी को। और अब आप सीधी तरफ से जितनी पाइपिंग चाहिए उस हिसाब से इसको पलट लें। और यहाँ से हम इसको जॉइंट कर लेंगे। गले पर भी हमें पाइपिंग लगानी है तो इसी मेथड से हम लगा लेंगे। एक इंच की ओरेब है और इसको भी हल्का खींचते हुए ही लगाना है। तो ये ऊपर भी पाइपिंग लग जाएगी। अब यहाँ पर हमने आँख बनाने के लिए बटन लगाए हैं, आप कोई भी तरह का बीड्स यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारी डिज़ाइन हो जाएगी बैक नेक में और बहुत ही सिंपल और सुंदर। अब ये है हमारे आगे वाले हिस्से जिसको मैंने अटैच कर लिया है अस्तर के साथ में, और जो डार्ट थी वहाँ पर भी एक एक मशीन चला ली ताकि दोनों अटैच हो जाएं। अब सबसे नीचे वाली डार्ट को लगभग पौने इंच में लगाना है और जो बाकी तीनों डार्ट है उसको पाव इंच में। तो ये इस तरह से हमारा पफ बन जाएगा। यह है बेल्ट नीचे वाला, तो इसको भी मैंने फोल्ड कर लिया जैसे हमने पिछला हिस्सा फोल्ड किया था, ताकि पट्टी लगानी नहीं पड़े। नीचे वाली डार्ट को हल्का सा फोल्ड कर दें।
अब आप चाहें तो बेल्ट पर ऊपर सिलाई चला सकते हैं, उससे क्या है मजबूती आ जाती है थोड़ी सी, कपड़ा अगर निकलने वाला हो, खुसकने वाला हो तो भी फिक्स हो जाता है। तो दोनों हिस्से तैयार करने के बाद आप इस तरह से इनको नाप कर देखें, बराबर नहीं है तो बराबर करने की कोशिश करें, उसके बाद में ही पट्टी लगाएं। तो ये हुक पट्टी है जो सिर्फ अस्तर से लगानी है हमें। और यहाँ पर गले के साइड में इसको पाव इंच इस तरफ निकाल लेना है ताकि गला फिटिंग से आए। और फिनिशिंग के साथ उलटने के लिए आप कॉर्नर पर इस तरह से मशीन चला सकते हैं। दूसरी तरफ लगानी है हमें आई वाली पट्टी, तो उसमें अस्तर और साड़ी वाला पीस जो है दोनों यूज़ करने हैं। और इसमें भी गले की तरफ आपको पाव इंच छोड़ लेना है। तो ये दोनों हिस्से हो जाएंगे हमारे। अब हमें पहले आगे नेक के लिए पाइपिंग लगा लेनी है और उसके बाद शोल्डर अटैच करना है। और पाइपिंग आप अपनी इच्छा से अपने तरीके से लगा सकते हैं, जैसा हमने पीछे गले में बनाया था आप उस तरह से भी लगा सकते हैं। अब सीधी तरफ से जो सिलाई लगा रही हूँ मैं वो बिल्कुल कॉर्नर पर लगा रही हूँ, और जो पहले मैंने सिलाई लगाई थी वो कच्ची थी, यानी कि ये सिलाई को मैं निकालने वाली हूँ। अब हमें शोल्डर अटैच करना है। अब हमें स्लीव जोड़नी है। तो स्लीव जोड़ने से पहले आप इन दोनों हिस्सों को देखें बराबर है या नहीं। अगर नहीं है, पाव इंच तक का गैप है, तो आप इसको हल्का सा कट कर लें। इसी तरह से स्लीव में भी हमें देख लेना है। मैंने स्लीव पे बॉर्डर अटैच कर दिया है, तो इसको भी आपको देखना है, यहाँ पर बराबर होना चाहिए।
यह है पीछे वाली डाट के लिए। तो पहले एक यूँ ही मशीन चला लें और उसके बाद आधा इंच की हमें डाट लगानी है यहाँ पर। फिटिंग करने के लिए सबसे पहले आप एक इंच पर चला लें। अब हमें अपनी कमर नापनी दोनों तरफ सिलाई लगाने के बाद में, जो 29 इंच कमर है हमारी और अभी हमारे पास है 31, यानी कि दो इंच हमें कवर करना है। 11 इंच स्लीव है आगे से, और आगे अगर मोटा हैवी बॉर्डर हो तो आप हल्का सा उसको लूजिंग दे दें। अब देखिए जो निशान हमारा कटिंग के वक्त का था सेम यहीं पर चलेगी हमारी मशीन, और इसके अलावा आप एक दो सिलाई और लगा के इसको फिटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो जरूर लाइक और शेयर कर दें, और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें। Thanks for watching.